Hello friends, welcome in Rashmi's kitchen. आज मैं chicken bhuna masala बनाने की रेसिपी लाई हूँ। खाने में बहुत ही टेस्टी है। ये देखिए चिकेन कितने अच्छे से पक गया है और इसका मसाला भी बहुत ही टेस्टी है। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं इस रेसिपी को बनाई हूँ। हर वीकेंड पे आप चिकेन तो ज़रूर बनाते होंगे, एक बार इसे मेरी तरह ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगा। एक बार आप इस chicken bhuna masala को खा लेंगे तो बार बार इसे बनाकर खाने का मन करेगा। और इसे बनाने का प्रोसेस इतना सिंपल है कि आपको इसे बनाने में ज़रा भी आलस नहीं आएगा। तो चलिए देखते हैं इस इजी और टेस्टी chicken bhuna masala को कैसे बनाया जाता है। इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले मसाला तैयार करना है। तो पैन को गैस पे रख के गर्म करें। इसमें जीरा, काली मिर्च, धनिया k बीज, चार पांच काजू और एक सूखी लाल मिर्च डालें। लो फ्लेम पे हमें इसे ड्राई रोस्ट कर लेना है। मसाला चिकेन के हिसाब से डालें। मैं यहाँ पे 500 ग्राम तक चिकेन बनाई हूँ, उस हिसाब से मसाले को डाली हूँ। और कुछ ही देर में ये देखिए मसाला भुनकर तैयार हो गया है। तो इसे अच्छे से ठंडा होने दें और जैसे ही मसाले ठंडे हो जाएं इसे ग्राइंडर जार में डाल दें और इसका फाइन पाउडर तैयार कर लें। मैं सभी इंग्रेडिएंट और उसका मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ, तो उसे ज़रूर से चेक कर लें। और पीसने के बाद ये देखिए मसाले पीसकर तैयार हैं। तो इसमें टमाटर डाल लें छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर और उसे भी मसालों के साथ अच्छे से पीस लें। और पीसने के बाद ये देखिए हमारा मसालों का फाइन पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। तो अब चिकेन बनाने के लिए गैस की ओर चलें। गैस पर कढ़ाई रखें, इसमें तेल डालकर इसे गर्म करें और तेल गर्म हो जाए तब इसमें जीरा डालें, उसे कुछ सेकंड पकने दें। मैं इसे रिफाइंड ऑयल में बनाई हूँ, आप चाहें तो इसे देसी घी या बटर में भी बना सकते हैं, पर मस्टर्ड ऑयल में इस रेसिपी को ना बनाएं। जीरा पक जाए तब इसमें दालचीनी, बड़ी इलायची और सूखी लाल मिर्च डालकर उसे पकने दें। और जैसे ही वो पक जाए बारीक टुकड़ों में कटा हुआ प्याज डालें। प्याज को हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे से गोल्डन होने तक भुनना है। और कुछ देर तक भुनने के बाद ये देखिए प्याज कितने अच्छे से गोल्डन हो गया है। तो बस इसे इतना ही भुनना है। इसके बाद इसमें चिकेन के पीसेस को डाल देना है। एक एक करके इसमें चिकेन के पीसेस को डालें और इसके बाद प्याज के साथ चिकेन को हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे कुछ कुछ देर पर चलाते हुए भुनना है। इस तरह से चिकेन को भूनकर बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अलग और बहुत ही डिलीशियस आएगा। तो इसे ढक दें और ढककर कुछ कुछ देर पर चलाते हुए भुनें और दो तीन मिनट तक भुनने के बाद ये देखिए चिकेन कितना टेम्पटिंग दिख रहा है। तो अब इस स्टेज पे फ्लेम को लो मीडियम पे करके इसे दो तीन मिनट तक ढक कर भुनें। बीच में कुछ कुछ देर पर चला ज़रूर लें। और पूरे पाँच से छः मिनट तक भुनने के बाद ये देखिए चिकेन अच्छे से गोल्डन हो गया है। इसके पीसेस देखिए। तो प्याज के साथ इसे अच्छे से भुनने के बाद अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है और उसे भी अच्छे से चिकेन के साथ भुनना है। तो अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दें। मीडियम टू लो फ्लेम पे ही इसे भुनना है तब तक जब तक अदरक लहसुन के पेस्ट का कच्चा पन्ना निकल जाए। तो इसे मिक्स करते हुए भुनें।
ढककर एक दो मिनट तक भुनने के बाद इसमें एक अच्छा सा स्टर दें और इसके बाद इसमें सूखे मसाले ऐड करना है। तो सबसे पहले कश्मीरी लाल मिर्च डालें, इससे चिकन का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। हल्दी का पाउडर डालें और नमक डाल दें टेस्ट के अकॉर्डिंग। अच्छे से मिक्स कर दें। लो फ्लेम पे इसे ढक दें, बस एक मिनट तक इसे ढक कर पकाएँ और उसके बाद लिड को हटाएँ, अच्छा सा स्टर दें। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें तैयार मसाला पेस्ट डाल दें। ग्राइंडर जार में दो चम्मच जितना पानी डालकर इसमें डालें और मिक्स करें। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चिकन में सब कुछ अच्छे से मिक्स करने के बाद फ्लेम को लो पे करके इसे ढक दें, पाँच से सात मिनट तक पकाएँ और उसके बाद लिड हटाएँ और ये देखिए चिकन सॉफ्ट दिख रहा है। तो अच्छा सा स्टर देने के बाद इसमें गरम मसाला का पाउडर डाल दें, मिक्स कर दें और एकदम थोड़ा सा यानी हाफ कप जितना पानी डालकर इसे मिक्स करें। मिक्स करने के बाद इसे ढक दें, दो तीन मिनट तक लो फ्लेम पे पकने दें। और लिड को हटाने के बाद वाओ, देखिए चिकन कितना टेम्पटिंग दिख रहा है। इसकी खुशबू तो पूछिए ही मत, बहुत ही अच्छी आ रही है। तो एक अच्छा सा स्टर देने के बाद लेग पीस चेक करें, ये भी अच्छे से पक गया है। एक पीस को काट कर चेक कर लें, ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, यानी हमारा चिकन बनकर तैयार हो गया है। तो अब इसमें हरी धनिया की पत्ती छिड़क कर फ्लेम बंद कर दें और दो मिनट तक ढक कर छोड़ दें ताकि धनिया पत्ती का फ्लेवर चिकन में अच्छे से आ जाए। और उसके बाद इसे एक अच्छे से बोल में सर्व करें और निकालने से ही आपको दिख रहा होगा कितना टेस्टी बना है और इसकी ग्रेवी भी एकदम मिली-जुली बहुत ही टेस्टी chicken bhuna masala बनकर तैयार हो गया है। तो आप इसे घर में बनाएं और आपकी रेसिपी कैसी बनी ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। तो बस इस रेसिपी को बनाने टाइम पे ध्यान दें कि प्याज को बारीक बारीक काटें और उसे चिकन के साथ अच्छे से भूनें तो आपकी रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। आप इसे चावल, रोटी, पराठे किसी के साथ भी खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।